गुड मॉर्निंग दोस्तों, welcome to my channel. कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं कि आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे और मैं Sapna आप सबका स्वागत करती हूँ मैं अपने चैनल Sapna ki chhoti si duniya में। आ रही है जितिया और जितिया की साफ़ सफाई चल रही है हमारी। थोड़ा सा आज सोच रही हूँ ना कि झोली झाली जितनी भी हैं उसे भी निकालते जाऊँ और अच्छे से अपना घर को थोड़ा सा व्यवस्थित करके और साफ़ सफाई करूँ। तो आज रविवार का दिन भी है तो जितने भी हैं कपड़े रखे हुए थे धोए हुए उसको फोल्ड करके रखा है हमने और फिर इसके बाद बिस्तर को ठीक कर लेंगे। जितने भी मकड़ा वगैरह लगाया हुआ है जाली दिखेगा, झाड़ते हुए निकलते जाएंगे अंदर से। तो यहाँ पर सेट हो गया है और जहाँ जहाँ दिख रहा है मुझे थोड़ा सा जाली तो उसे थोड़ा सा इस तरह से झाड़ू से ही हम हटा दे रहे हैं। वैसे तो जाली इस मौसम में नहीं लगता है, बरसात के मौसम में उतनी, और हर हफ्ते जब भी दिखता है जब उसे झाड़ ही देती हूँ तो उतनी ज़्यादा नहीं रहती है गंदगी। तो थोड़ा मोड़ा बुक्स वगैरह यहाँ पर है उसे भी झाड़ दिया, साफ़ सफाई कर दूँगी। थोड़े मोड़े यहाँ पर भी गंदगी लग रहे थे उसे भी अच्छे से साफ़ कर देंगे हम और बुक्स वगैरह अच्छे से सेट कर देते हैं। यहाँ पर भी थोड़े बहुत लग रहे थे जहाँ जहाँ धूल उसे भी झाड़ दिया है। और इसके बाद सब घर में झोली झाली सब हो गई। इस रूम का तो कंप्लीट हो गया है तो झाड़ू लगा देते हैं। झाड़ू लगाने के बाद ऑफ़ कर देंगे पहले लाइट को और खिड़की खोल देते हैं इधर वाले, थोड़ा सा हवा और धूप आएगी इधर से। तो आज थोड़ा लेट होगा काम करने में, छुट्टी भी है बच्चों का, आज रविवार भी है, तो सोच रही हूँ कि डीप क्लीन होती ही है तो थोड़ा अच्छे से कर दूँ क्योंकि जितिया आ रही है ना, तो जितिया की साफ़ सफाई चल रही है आज हमारी। घर के अंदर मेरी झाड़ू लग गई है, बाहर के एरिया में लगा देते हैं तो बाहर के एरिया में भी जहाँ जहाँ मुझे जाली दिख रहे हैं वहाँ वहाँ से झाड़ते निकल आऊँगी। और यहाँ पर भी थोड़ा सा झाली वाली जो धूल वगैरह बाहर से आ जाती है वही सारी चीज़ें हैं। रसोई रूम में भी झाड़ू लग गई है हमारी और फिर यहाँ पर बरामदे में भी लगा लेंगे। बाहर का एरिया का लगाना बच गया है, बरामदा लगाना बच गया है। और सोच रही हूँ ना कि बाहर का एरिया थोड़ी साफ़ सफाई करने के लिए, तो अब देखते हैं कि कब होता है। घास वगैरह उखाड़ेंगे क्योंकि फिर से जमाया है और फिर पोछा लगने की पारी आ गई है। तो पहले सबसे पहले मैं रसोई रूम का ही पोछा लगा लेती हूँ, क्लीन उसका करने के बाद ही सब घर में मैं लगाऊंगी। इस रूम का लगा लेंगे, इसके बाद उस रूम का लगा लेंगे।
तो साफ़ सफाई हमारी हो चुकी है घर की, मिलते हैं स्नान करने के बाद। तो स्नान हमारी होने के बाद अब मैं यहाँ पर नाश्ता बनाऊँगी। तो आज पनीर का पकौड़ा बनाते हैं नाश्ते में। तो अभी सबसे पहले पनीर हमने लाया है और इसके बाद हम क्या करेंगे मोटे मोटे पीसेस इसको काटेंगे। ढाई सौ ग्राम मैंने यहाँ पर पनीर रखा है और इसे मोटे मोटे पीसेस में हम इस तरीके से काट लेंगे। देख सकते हैं कितना मोटा मोटा है, थोड़ा सा हल्का। और इसके बाद यहाँ पर चाट मसाला हमने आधी चम्मच, कश्मीरी मिर्च आधी चम्मच हमने डाला है। इसके बाद हम डालेंगे आमचूर पाउडर थोड़ा सा और इसके बाद अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे। थोड़ा सा हल्दी भी डाल देते हैं, इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम तैयार करते हैं घोल इसको। तो मैंने यहाँ पर आधा कटोरी लगभग के हिसाब से मैंने चावल का आटा, नमक और साथ में बेसन हमने लिया है। दो कटोरी हमने बेसन लिया था उसी कटोरी से। इसके बाद चाट मसाला इसमें हमने डाला है और आमचूर पाउडर भी हमने डाल दिया है और साथ में हमने धनिया पाउडर, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर तीखे के अनुसार और इस, इसके बाद लहसुन का पेस्ट हमने मिलाया और पानी डालकर अच्छे से इसका पतला नहीं, थोड़ा सा गाढ़ा होनी चाहिए, पेस्ट अच्छे से हम मिला लेंगे। इसके बाद तेल गरम करेंगे और झटपट हम बना देंगे इसका पकौड़ी। तो ये पकौड़ी बहुत ही झटपट बन जाता है, बहुत ही आसान तरीका, लेकिन खाने में बहुत मज़ेदार लगेगा। तो यहाँ पर जितने भी थे हमारा सभी घोल में रख दिए हैं पनीर को। अच्छे से इस तरह से लपेट लपेट कर हम तेल में डालते जाएँगे। जब हमारा तेल गर्म हो जाए तो अच्छे से गर्म होना चाहिए और इसके बाद डाल दीजिए एक एक करके। हाँ, एक चीज़ और, धीमी आंच पर ही इस पकौड़े को पकाइएगा, बहुत ही अच्छे पकेंगे और बहुत ही अच्छे लगे थे खाने में। तो झटपट इसको तैयार करते हैं इसी तरह से बारीकी से धीरे धीरे हम इसमें डालते जाएँगे। जितना हमारा तेल है उसी के अनुसार उतना ही के उसी के हिसाब से हम डालेंगे यहाँ पर पनीर को और धीरे धीरे हम इसको पलट देंगे इस तरह से।
इस तरह से पलट देंगे और फिर हम इसको पकने देंगे धीमी आंच पर थोड़ी देर के लिए। फिर उधर हमारा जब पक जाए तो इसे हम अच्छे से इसको और हिलाकर चलाकर पकाएँगे जब तक कि हमारा ये कलर एकदम चेंज हो जाए। एकदम अच्छे से पकाना है धीमी आंच पर और इसके बाद धीरे धीरे हम इसको निकाल लेंगे। बाकियों को भी हम इसी तरह पका लेते हैं झटपट। देखते ही खाने का मन हो रहा होगा तो आप भी बनाकर खा सकते हैं ऐसे ही पकौड़ी। बहुत मज़ेदार लगे थे। चलिए बच्चों को देते हैं और इसी के साथ हम वीडियो को भी एंडिंग कर देते हैं क्योंकि बहुत छोटा सा ये वीडियो है। वीडियो हमारे ये छोटा सा पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करते जाइएगा और ऐसी पकौड़े आप भी घर पर बनाकर खाइए। Bye bye, good day, take care दोस्तों।